जिसने पिछले एक दशक में क्रिकेट के मैदान पर बल्ले बाजी से तमाम रिकार्ड्स ध्वस्त किये हैं अपनी बल्ले बाजी से क्रिकेट की दुनिया में एक नई लकीर खीची है जो किसी भी खिलाडी के लिए मैच कर पाना मुश्किल है वो क्रिकेट के ऐसे शिखर पर पहुँच चुके हैं जहां दूसरे खिलाडे सिर्फ पहुँचने का सपना देखते हैं वो दुनिया के सामने ऐसे क्रिकेटर बनकर सामने आये हैं जिन से प्रेणना लेकर युवा खिलाडी क्रिकेटर बनने का सपना देखते हैं हम बात कर रहे हैं दुनिया के बहतरीन बल्लेबाजों में श्मार टीम इंडिया के पूर्व कप्तान और स्टार बल्लेबाज विराट कहौली के बारे में आज 5 नवंबर को विराट कहौली का जन्म दिन है आज विराट 35 साल के हो गए हैं कहौली करोडो युवा खिलाडियों के लिए रोल मॉडल है विराट कहौली का जन्म 5 नवंबर 1988 को दिल्ली में हुआ विराट मूल रूप से मध्यप्रदेश के कटनी के रहने वाले हैं मध्यप्रदेश से कहौली का बड़ा गहरा नाता रहा है विराट को 9 साल की उम्र में प 18 गेंदों में 48 रनों की जरूरत थी तब कॉली ने दुआदार पारी खेल कर टीम इंडिया को रोमांचक मुकाबले में जीत दिलाई थी इसके अलावा वंडे क्रिकेट में कॉली ने टारगेट चेज करते हुए 27 शतक लगाये है जिसमें से टीम इंडिया ने 23 बार जीत हा बता दे कॉली कलोते ऐसे खिलाडी हैं जो दिगज सचन तैंदुलकर के पहार जैसे रिकॉर्ड्स के बराबर पहुंचे हैं कॉली के नाम 78 शतक दर्ज है विराट कॉली के नेत्रत्व में भारती अंडर 19 टीम ने 2008 में विश्व कब जीता था विराट कॉली एक दशक में 20, अजार अंतराश्रिय रन बनाने वाले पहले बल्लिबाज है 35 साल के विराट ने योपलब्दी साल 2019 में भारत के वेस्ट अंडीज दौर में हासिल की थी बता दे विराट कॉली एक वर्ष में सभी ICC वार्शिक व्यक्तिगत पुरसकार जीतने वाले एक मात्र क्रिकेटर है 5 नवंबर 1988 को वकील प्रेम कॉली के घर जो किलकारी सुनाई दी आज वही शोर बनकर दुनिया के हर क्रिकेट स्टेडियम में गूंज रही है तीन साल की उम्र में पहली बार बल्ला पकड़ने वाला चीकू आज 45 साल का विराठ है जिसे दुनिया किंग कॉली बुलाती है बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे दा नगरी न्यूस मैं सिद्धीका मनोहर सोनी आपके साथ शुक्रिया